लेट के पोजीशन, फायरर 8 फीट लंबरप, चेक बैक टारगेट, टारगेट को चेक करो, अपनी पोजीशन ठीक बनाओ, दुरुस्त करो, टारगेट को चेक करो। ऑपरेटर होल से फोर साइड की टिप को आप चांद के अंदर मिलाओ। आराम से फायर, बिल्कुल स्लो फायर करो। एक राउंड को बिल्कुल दुरुस्त फायर करो, हर राउंड को। जहां एक बार शिस्त ले लिया कहीं भी उसको बार बार हिलाओ मत। वो तूने बिगाड़ दिया, अब की बार 4 कर दिया, पिछली बार 2.5 था। क्या गलती की? ये 4 गोलियां तेने बिल्कुल सही मारी हैं, एक गोली तेरे साइड में निकाली तेरी है, झटका मारा तेने, ठीक है, कंधा से झटका लगाया तेरे साइड को एक गोली का।
साहब एक जी साहब। हाँ साहब। जी साहब।
ग्रुप तेरे का 5 में।
फायरिंग रेंज पर हम आए हैं। बंदूक चलाना, हथियार चलाना एक मानव मन की एक इच्छा होती है और एनसीसी में जब कैडेट आता है तो उसको वो इच्छा पूरी की जाती है और जब वो टारगेट अपने डिसाइड करता है और टारगेट पर लक्ष्य भेद करता है तो उसके मन में एक संतुष्टि का भाव आता है और यहीं से उसके व्यक्तित्व का विकास शुरू होता है। ऐसे ही व्यक्तित्व के विकास की, विकास की यहाँ से गाथा शुरू होती है। हमारे साथ जे एस धालीवाल सर हैं, आप कर्नल रैंक पे हैं। सर, यहाँ पर जो फायरिंग सिखाई जाती है, बच्चे के मन पर उसका क्या इफेक्ट होता है और इस पूरी फायरिंग के बारे में आप कहेंगे तो क्या कहेंगे?
ये जो फायरिंग रेंज की कार्रवाई है वो एनसीसी कैडेट का जो जितना ट्रेनिंग अभ्यास है मैं उसको इसका एक तरह से निचोड़ मानता हूँ, क्योंकि जो भी कैडेट एनसीसी ज्वाइन करता है उसका सबसे पहला उद्देश्य होता है कि एक रूटीन लाइफ से हटकर उसको एक एडवेंचर एक्टिविटी की तरफ आना है और देश का एक अच्छा नागरिक बनने के लिए मेरा ये खुद का अपना मत है कि हर एक आदमी को एक बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग अगर हो तो वो ऑटोमेटिकली देश का एक बहुत अच्छा नागरिक साबित हो सकता है। इसी की तरफ आप समझ लीजिए कि हमारा एक पहला कदम है। बच्चे अपना रूटीन कैंप में ड्रिल, पीटी, गेम्स तो करते ही हैं, लेकिन जब तक वो वेपन और एक बुलेट के साथ ट्रेनिंग ना करे उसमें मन में वो विश्वास नहीं आता है कि मैंने एनसीसी ट्रेनिंग पूरी कर ली है।
और अधूरापन सा लगता है,
अधूरापन सा लगता है। और मैंने बच्चों में इस फायरिंग के प्रति इतना जोश देखा है कि मैं 26 साल की सर्विस के बाद ट्रेन सोल्जर होने के बावजूद जब इनका जोश देखता हूँ मुझमें नया जोश आता है इनको और सिखाने के लिए। ये एक तरह से इन बच्चों का अभ्यास पूर्ण करने के लिए हमारी कोशिश रहती है। और इसी कड़ी में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने 2 राजस्थान एनसीसी बटालियन चुरू से इसी वर्ष पूरे राजस्थान डायरेक्टरेट की जो फायरिंग टीम है उसमें सबसे ज़्यादा कैडेट कंट्रीब्यूट करे हैं और वो इसी रेंज से सीख कर गए हैं।
क्या बात है।
इसके बाद वो आगे जयपुर और यहाँ तक कि अहमदाबाद में कोचिंग कैप्सूल और उसके बाद वेस्ट बंगाल में जो DG NCC लेवल पे इनका टूर्नामेंट हुआ पूरे हिंदुस्तान के डायरेक्टरेट्स का, उसमें बहुत अच्छा प्रदर्शन कर कर लौटे हैं।
क्या बात।
ये हमारे लिए एक बहुत गर्व की बात है।
जी, वाकई में गर्व की बात है, क्योंकि चूरू, झुंझुनू और सीकर ये जो शेखावाटी अंचल है ये भी वैसे भी आर्मी की जो है एक पैदाइश का स्थान माना जाता है और यहाँ के युवाओं में जोश और आर्मी के प्रति, देश के प्रति जो है एक जोश अलग देखने को मिलता है। तो आपने जो वेपन्स के बारे में इनकी डीलिंग की बताई और पूरे भारत स्तर पर इन्होंने अपना स्थान बनाया है, तो सर ये जो ट्रेनिंग का तरीका होता है बड़ा टफ होता है, एक नए सिविल बच्चे को तैयार करना, कैसे करते हैं?
ये जो आपने बात कही है बहुत ही सही है। जब एक बच्चा हमारे पास आता है उसे वेपन के बारे में ए बी सी भी नहीं पता होता है।
जी।
एक बिल्कुल नए बच्चे को पहले वेपन से वाकफियत कराई जाती है, जिसके लिए रेंज पे आने से पहले उसको प्रॉपर क्लासेस चलाई जाती हैं। क्लासेस में पहले उसको वेपन की थ्योरी के बारे में जानकारी दी जाती है ताकि उसको वेपन के बारे में विश्वास हो जाए और वेपन के प्रति जो थोड़ा भय अगर भय है तो वो निकल जाता है।
जी।
उसके बाद जो हमारा ट्रेंड उस्ताद है वो उसको मस्किटरी करवाता है, क्लासरूम में बिठाकर उसको वेपन का खोलना जोड़ना सिखाता है, फिर उसकी जो कार्रवाई उसने रेंज पर करनी है उसका बार बार अभ्यास करवाता है और रेंज पे खड़े होकर गोली फायर करने से पहले वो बच्चा अपने आप को काबिल पाता है, तभी हम उसको रेंज पर खड़ा करते हैं।
हम्म।
तो इस पूरी व्यवस्था में आप समझ सकते हो कि दो से तीन महीने का टाइम लगता है जब तक कि वो बच्चा सदा हुआ फायर टारगेट पे।
हाँ, लगता है।
अभी आप देखिए जो पीछे बच्चे फायर कर रहे हैं वो अपना तकरीबन पाँच गोली में से तीन चार गोली बिल्कुल सेंटर में ला रहे हैं, वो उनको एक बहुत बड़ा विश्वास देता है।
हम्म। हाँ, एकदम आ रहा है। जी।
तो इसके पीछे जो हमारे जो उस्ताद हैं, जो हमारा पीआई स्टाफ है, जो दिन रात मेहनत करता है, ये सारा श्रेय मैं उनको देता हूँ।
सही बात है सर। मैं भी जब एनसीसी में था और मुझे भी उस्ताद ने सिखाया था कि राइफल को ऐसा सीधा सामने सामने तानना और सिविल लाइफ में वो एक बहुत बड़ा अपराध है।
यस, बिल्कुल बिल्कुल,
और आज भी उस चीज़ को हम क्लिक करते हैं कि जब भी कोई एकदम ख़राब वेपन भी हाथ में आता है तो उसको हम सीधा नहीं तानते, हम हमेशा ऊपर रखते हैं।
बिल्कुल
तो ये ये कहीं ना कहीं क्लिक किया हुआ है और ये उस्ताद जो सिखाते हैं वो एकदम से जैसे रम जाता है, जैसे रोटी में घी रमता है वैसे रमता है।
बिल्कुल,
तो ये बच्चे सर यहाँ से जब ये सीख के जाते हैं, टारगेट वगैरह भी सीखते हैं, तो क्या मानते हैं इनका आगे जो जॉब्स लगती हैं, आर्मी में जाते हैं तो कुछ लाभ होता है?
यस, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए वैसे भी एनसीसी कैडेट जब अपने सर्टिफिकेट्स हासिल कर लेता है, ए, बी और finally C certificate, C certificate का बहुत ज़्यादा महत्व है उसको।
जी।
लेकिन अगर उसके साथ साथ बच्चा फायरिंग की तरफ उसका रुझान है तो इनके लिए आप मान लीजिए कि एनसीसी से ही कुछ बच्चे इंडिया नेशनल्स तक खेले हुए हैं।
हम्म।
जिस बच्चे ने सारी शुरुआत एनसीसी से करी है, पहले वो अपना battalion level inter battalion competition करेगा, फिर वो जयपुर ग्रुप मान लीजिए हमारा जयपुर ग्रुप है वहाँ जाएगा, फिर वो डायरेक्टर लेवल लड़ेगा।
हम्म।
अगर वो DG NCC टीम में शामिल हो जाता है तो उसको ऑल इंडिया लेवल पे जो मावलंकर चैंपियनशिप होती है उसमें हिस्सा लेने का मौका मिलता है और उसमें से बहुत अच्छे बच्चे जो काबिल हैं वो इंडिया में जूनियर नेशनल्स और नेशनल्स तक खेल सकते हैं।
हम्म। हम्म। क्या बात।
उसके बाद बहुत सारी फर्म्स हैं जो कि आगे आकर ऐसे बच्चों को स्पॉन्सर करती हैं, उनको अच्छे वेपन्स प्रोवाइड करती हैं।
हाँ। हम्म।
तो बच्चे में एक लगन होनी चाहिए, उसके बाद उसको जॉब के अलावा एक अपना अच्छा करियर बनाने में बहुत बड़ी मदद कर सकती है फायरिंग।
हम्म, आजकल हमारे, अ, इंडिया में शूटिंग्स के जो बच्चे हैं वो बहुत निकल रहे हैं और खिलाड़ी बहुत अच्छे आगे निकल रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे आर्मी का आपने सुना होगा मिशन ओलंपिक्स, तो मिशन ओलंपिक्स का एक पहला मुद्दा था कैच देम यंग, उनको छोटी उम्र से आप करिए, तो इसी का एक नमूना आप यहाँ देख रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, ये शुरुआत है।
छोटी उम्र से इनका अभ्यास शुरू होगा तो आप समझ सकते हो ये बच्चे किस स्तर तक आगे पहुँच सकते हैं।
क्या बात है सर, आपने बहुत सारी बातें बताई हैं और, अ, वाकई में एक यूथ को मोटिवेट करने के लिए ये बातें बहुत हैं। और आर्मी का ये एक छोटा रूप हम आपको दिखा रहे हैं। फायरिंग करना सबके मन की बात होती है, लेकिन हर कोई इतना सौभाग्यशाली नहीं होता कि सिविल में होके आप फायरिंग कर पाएँ। तो ये सौभाग्य आपके बच्चों को तो कम से कम मिले और आप उन बच्चों को इतना तैयार करिए कि वो एनसीसी को ज्वाइन करें और कैडेट बने, तो वो एक अच्छा देश का नागरिक और एक अच्छा बेटा आपका और बेटी आपका बन के निकलेगा। तो ये एक शुभकामनाओं के साथ सर मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जय हिंद सर।
जय हिंद, जय हिंद।
जी, ये हमारे एनसीसी कैडेट्स हैं, इनको हम कैंप लगाते हैं 10 दिन का, तो इनको फायरिंग के बारे में सिखलाई देते हैं ताकि इनको जो आगे जो भय मानते हैं कि सुनते हैं कि न्यूज़ में उधर मिलिटेंट आए हैं, उधर ये हुआ है, तो उनको भय बैठ जाता है कि फायर हुआ ये हुआ, तो उनका फायर से भय निकालना है ताकि आगे जाकर किसी भी सेना में नेवी, एयरफोर्स, आर्मी जहीं भी जाएँ तो इनको वो पहले उनकी जो भावना है वो भय वगैरह खुल जाए और इनको पता लगे कि फायरिंग किस, किस प्रकार से होता है और रेंज के प्रिकॉशन क्या होते हैं। I mean जब इनको फायर के लिए लाते हैं तो हम चारों तरफ का एरिया है उसको पहले देखते हैं कि ये एरिया फायर के लायक है नहीं है, अगर हमारे फायर से कोई दिक्कत तो नहीं है। वो सब देखने के बाद में हम चारों तरफ झंडे वगैरह संतरीज खड़े करते हैं। संतरीज लगने के बाद में हम जो भी आगे पीछे हम देखते हैं कि इधर पशु वगैरह आ सकते हैं, उनको हम अवॉइड करते हैं, साइड में करवाते हैं। उसके बाद में बच्चों के रेंज, रेंज के आगे टारगेट वगैरह लगाते हैं, रेंज को नापते हैं। फिर फायर के दौरान हम बच्चों को आदेश देते हैं कि जो भी रेंज के ऊपर आदेश मिलता है उसके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं की जाए। रेंज का बगैर आदेश से कार्रवाई करने से बड़ा हादसा हो सकता है। तो बच्चों को वो सारी बातें हम सिखलाई देते हैं कि जैसे बोला जाता है लेट के पोजीशन, तो लेट के पोजीशन होना है, हथियार से कोई भी छेड़खानी नहीं की जाए। जब बोलते हैं भर, तो राउंड को भरी करना है, उससे आगे कोई कार्रवाई नहीं करना है। उससे आगे हम आदेश देते हैं फायर, फायर के आदेश पर भी हमारे कैडेट फायर की करते हैं।
इसलिए इनको सेफ्टी और सिक्योरिटी को मद्देनजर रखा जाता है। रेंज के ऊपर आगे जाते हैं उससे पहले हम देखते हैं कि सभी फायरों का फायर हो चुका है, फायरों से खाली कर करवाते हैं दो बार ताकि चेम्बर में गलती राउंड नहीं रह जाए। ये सब करने के बाद में राइफल को हम एस पकड़वाते हैं और हमारा उस्ताद या हम साथ जाते हैं, उनके टारगेट चेक करते हैं।
जानकारी, टेक्निकल डाटा खोलना और जोड़ना, इसके बारे में आपको सिखाया जाएगा। कैडेट को सिखलाई के लिए यह पॉइंट टू टू डिलक्स राइफल एक बहुत ही अच्छा हथियार है। ये युगोस्लाविया देश का बना हुआ है। पॉइंट टू टू डिलक्स राइफल का वजन छः पॉइंट दो औंस है। इसकी पूरे की लंबाई 43.5 इंच है। इसका कारगर रेंज 25 गज होता है।